सो, जी हाँ दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Indian Army Gyan में। जी हाँ दोस्तों, आज फिर हम आपके लिए एक और नई अपडेटेड वीडियो लेके आए हैं रिगार्डिंग द लेटेस्ट पेपर जो है ट्रेड्समैन का पेपर। जी हाँ दोस्तों, हम इसमें दो पार्ट्स में सॉल्व करेंगे इस पेपर को, जीके और इसका एक साइंस का एक पार्ट सॉल्व करेंगे। तो ये हमारे एक किसी स्टूडेंट ने, हमारे सेंटर के स्टूडेंट ने हमें ये भेजा है पेपर, तो इसको हम सॉल्व करेंगे इस पेपर को। सो, चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। सो, यहाँ से पेपर स्टार्ट होता है हमारा दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, फर्स्ट क्वेश्चन हमारा आ गया दोस्तों। हाँ, इसके लिए थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ेगा आपको। जैसे कि आपको मैंने बताया कि ये किसी बच्चे का पेपर हमने लिया है, उसने हमें सेंड किया है, तो इसमें थोड़ी सी एडजस्टमेंट आपको करनी पड़ेगी। सो बट मैं आपको साथ के साथ सारे के सारे फैक्ट्स बताता रहूँगा, कंप्लीट फैक्ट्स होंगे आपके पास। सो, चलिए शुरू करते हैं। जी हाँ, फर्स्ट क्वेश्चन आ गया दोस्तों हमारे पास। फर्स्ट क्वेश्चन जो है, natural gaps across the mountains which provides route are called. पर्वतों के बीच में जितने भी प्राकृतिक अंतराल होते हैं, दो पर्वतों के बीच में दोस्तों, जैसे एक पर्वत इधर है, एक पर्वत इधर है, उसके बीच में से कोई रास्ता निकलता है, उसे क्या कहते हैं? जी हाँ, उस, उसे कहते हैं दर्रा, पासेस। बहुत सारे इंडिया के जो पासेस हैं, बहुत ही ज़्यादा जो मोस्ट पॉपुलर पासेस हैं, दर्रा हैं। एक तो है नाथुला, नाथुला पास, ठीक है दोस्तों। एक है जोजीला पास। सो ये हमारे इंडिया के सब बहुत ही इम्पॉर्टेंट पासेस हैं जो तकरीबन तकरीबन पहाड़ों में ही पाए जाते हैं। सारे के सारे ही हमारे ये हिमालयाज़ के पहाड़ियों में हैं। ये जो पास जो मैंने आपको दो बताए हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण पास हैं, याद रखना आप। जी हाँ दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हुए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, टीचर्स डे कब मनाया जाता है? जी हाँ दोस्तों, टीचर्स डे मनाया जाता है पाँच सितंबर को। पाँच सितंबर, फाइव सितंबर, डॉक्टर एस सर्वपल्ली एस राधाकृष्णन, उनका पूरा नाम है सर्वपल्ली राधाकृष्णन।
फाइव सितंबर को किनकी मेंबर रिमेम्बरेंस में मनाया जाता है? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। सो जी हाँ दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हुए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा दोस्तों, which is the smallest planet in our solar system. So जल्दी दोस्तों कमेंट करके बताइए हमें कि कौन सा ए, हमारा प्लेनेट जो है हमारा सबसे छोटा सौर मंडल का सबसे छोटा ग्रह कौन सा है। जल्दी जल्दी करके कमेंट करिए और बताइए हमें। जी हाँ, इसका दोस्तों आंसर है इसका मरकरी। ठीक है, पहले होता था प्लूटो, उसको ग्रहों की गिनती से निकाल दिया गया है, उसको हम बोलते हैं ड्वार्फ प्लेनेट। जी हाँ दोस्तों, ड्वार्फ प्लेनेट बोला जाता है उसको। तो उसको अब ग्रहों की गिनती से निकाल दिया गया है, इसलिए हमारे पास रह गए हैं आठ ग्रह। Next question, deficiency of vitamin A causes a disease called. जी हाँ दोस्तों, एक विटामिन की कमी से होता है नाइट ब्लाइंडनेस, अंधराता। अब मैं आपको ना एक शॉर्टकट बताता हूँ दोस्तों, थोड़े से डिजीजेस डिजीज़ को याद करने के लिए विटामिन की डेफिशिएंसी जो डिजीज़ होते हैं, जो भी विटामिन की कमी से जो जितने भी रोग हमारे शरीर में उत्पन्न होते हैं उनके लिए मैं एक आपको शॉर्टकट बताऊंगा। ये देखिएगा, ए अंधराता, याद रखना अंधराता, ए अंधराता, बी बेरी बेरी अंधराता, ए अंधराता, B beri beri, C scurvy, A अंधराता, B beri beri, C scurvy और डी हड्डी, हड्डी का रोग, हड्डियां कमज़ोर हो जाती हैं डी से। ठीक है, ठीक है, ये थोड़े से शॉर्टकट्स हैं। ए अंधराता, B beri beri, C scurvy, E D, D हो गया हड्डी, हड्डियों का ए, कम मजबूत होना। नेक्स्ट क्वेश्चन, जी हाँ दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हुए, which of the these rocks is composed of shells and skeletons of marine organisms. कौन, निम्न में से कौन सी चट्टान समुद्री जीवधारियों के कंकालों से मिलकर बनी है? बताइए दोस्तों, जल्दी बताइए, जल्दी आंसर दीजिए इसका। जी हाँ, ये ये चट्टान है चूना पत्थर की चट्टान।
ठीक है दोस्तों, तो ये याद रखना है दोस्तों। ये जीके के क्वेश्चन यहीं पे हमारे समाप्त होते हैं। तो नेक्स्ट, सो जी हाँ दोस्तों, नेक्स्ट वाला पार्ट हमारा आ गया है। जी हाँ, नेक्स्ट वाला पार्ट जो है वो है हमारा भौतिक विज्ञान का, फिजिक्स का। तो फिजिक्स के हम क्वेश्चंस थोड़े से सॉल्व करेंगे। इसको मैं थोड़ा सा स्क्वीज़ कर लेता हूँ, छोटा छोटा कर लेता हूँ कि आपको सारा क्वेश्चन दिख जाए इस अपनी स्क्रीन पे ही। हाँ जी सर, हाँ जी दोस्तों, पहला क्वेश्चन हमारा जो फिजिक्स का, साइंस का, विज्ञान का है, भौतिक विज्ञान का, वो है a sound wave has a frequency of thousand hertz, thousand hertz की फ्रीक्वेंसी है एंड अ वेव लेंथ कितनी है उसकी फाइव फिफ्टी सेंटीमीटर्स की। How long it will take to travel a distance of five hundred metres. जी हाँ दोस्तों, इसके लिए हम आपके ए, आपको थोड़ा सा सॉल्व करके बताऊंगा मैं आपको ये क्वेश्चन यहाँ पे ही कैसे। अब आपको थोड़ा सा एडजस्ट करना पड़ेगा क्योंकि अब देखिए कैसे। अब पहले तो मैं आपको बता दूं कि स्पीड ऑफ साउंड क्या होती है। स्पीड ऑफ साउंड ये होती है डिस्टेंस इनटू टाइम। ठीक है दोस्तों, फिर उसके बाद हमने वेव भी निकालनी है, वेव लेंथ भी निकालनी है। लेंथ ये होती है दोस्तों, ये हमारे हमें दी है 50 सेंटीमीटर, बट हम इसको क्या लिख सकते हैं, अब देखिए दोस्तों, हम इसको लिखेंगे 0.5 मीटर। ठीक है, एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, 100 सेंटीमीटर। तो आप समझ ही गए होंगे कि 50 से डिवाइड करके 100 को ये 0.5 निकल गया। अब देखिए यहाँ पे हमने क्या करना है, स्पीड ऑफ साउंड निकालना है, स्पीड निकालनी है साउंड की। ठीक है, उसके लिए करें क्या करेंगे हम, 1000 जो दिया हुआ है हमें 1000 को मल्टीप्लाई करेंगे 0.5 के साथ, जो हमें दिया था पहले 0.5 के साथ मल्टीप्लाई किया। जी हाँ दोस्तों, 0.5 के साथ मल्टीप्लाई करने के बाद आधा है, 0.5 का मतलब है आधा, आधे को किसी भी नंबर से गुना करो तो वो आधा बन जाता है। आधे को किसी भी नंबर से गुना करने पे वो आधा बन जाएगा। तो 1000 को आधा आधे से गुना करेंगे तो वो क्या बनेगा, 500, 500 बन गया। ठीक है, अब देखिए 500 बन गया। अब 500 को हमने डिवाइड किसके साथ करना है, फाइव, 500 मीटर के साथ। अब मैंने 500 मीटर के साथ डिवाइड किया इसको दोस्तों। अब देखिए दोस्तों, हमने 500 मीटर के साथ डिवाइड किया तो आंसर आया हमारे पास वन। जी हाँ दोस्तों, तो इसका एग्जैक्ट आंसर क्या होगा? वन। जी हाँ दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हुए उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगती, अच्छी, अच्छी लग रही है, तो प्लीज़ इसे कॉन्टीन्यूसली देखते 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 सब्सक्राइब करें, इसको शेयर करें अपने दोस्तों के साथ, तो उनका भी फ़ायदा हो सके इससे। So next question, how many seconds are there in one day? जी हाँ दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। हम सब की सब हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में ये क्वेश्चन आता रहता है, बट हमें पता नहीं होता कई बार। तो हम मैं आपको ये इस, इसका अभी बताता हूँ तरीका कि कैसे निकालना है इसको। जी हाँ दोस्तों, क्या करना है इसके, आप पहले ये बताओ एक घंटे में कितने, one hour is equal to, जल्दी बोलिए दोस्तों, one hour is equal to thirty six. कैसे? साठ गुने साठ मीन्स छत्तीस सौ, छत्तीस सौ हो गए। अब देखिए छत्तीस सौ को हमने बारह से गुने किया, मल्टीप्लाई किया छत्तीस सौ को बारह से। अब छत्तीस सौ को बारह से करेंगे तो क्या आंसर आएगा, जल्दी बोलिए दोस्तों, जल्दी बोलिए। Four thirty two, four thirty two zero zero, four lakh thirty two thousand seconds. ठीक है, अब फोर लाख थर्टी टू थाउजेंड को एक बार हो और प्लस कर लो, क्योंकि ये तो बारह घंटे की है हमने, पर हमें चाहिए चौबीस घंटे। बत्तीस बत्तीस चौंसठ, जीरो चार और चार, आठ सौ चौंसठ, आठ लाख चौंसठ हज़ार घंटे सेकेंड्स हमारे बनते हैं। तो ये आंसर होगा आठ लाख चौंसठ हज़ार का, ये वाला आंसर। जी हाँ दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम बढ़ते हुए दोस्तों, ध्यान रखिएगा, ध्यान से देखिएगा, इस वीडियो को शेयर ज़रूर करते रहिएगा। शेयर करने से हमें बहुत सपोर्ट मिलती है और आपकी सपोर्ट से ही हम ये अच्छे से अच्छा कंटेंट लाते रहते हैं आपके लिए, तो आपका भी फ़ायदा होगा अपने आपके एग्ज़ाम में। सो नेक्स्ट क्वेश्चन है, phenomena of splitting the white white light into seven colours. जी हाँ दोस्तों, मैंने आपको अपनी पिछली वीडियो में ये चीज़ पहले ही भी बोल दी थी। क्या था? विब ग्योर, ये होती हैं सेवन लाइट्स, one two three four five six seven. ठीक है, ये सेवन लाइट्स होती हैं। ठीक है, ये सबसे कम रेड लाइट सबसे कम फैलती है। ठीक है, और ये सबसे ज़्यादा फैलती है। इसका बहुत ज़्यादा फैलने वाली ये है और सबसे कम फैलने वाली ये है, क्योंकि रेड सबसे कम फैलती है इसीलिए इसको खतरे के निशान में यूज़ किया जाता है कि ये कम फैले, दूर से दिख जाए। सो जी हाँ दोस्तों, इसका आंसर है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। ठीक है, रिफ्लेक्शन के कारण ये फैलता है। ये सात रंग आते हैं। जब ए, हमारे ना वातावरण में जब ए, बारिश होके हटती है तो ड्रॉपलेट्स जो होते हैं, ऐसे ऐसे ड्रॉपलेट्स, आपको पता ही है, ड्रॉपलेट्स जो होते हैं हमारे कण, नमी जो होती है हमारी वायुमंडल में रहती रहती है, तो जब उस पर प्रकाश पड़ता है तो उसमें टोटल इंटरनल इंटरनल रिफ्लेक्शन के कारण विबग्योर बन जाता है, इंद्रधनुष बन जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, when a stone is whirled means घुमाया जाता है। अब देखिए, जो, जो बच्चे तो गांव में रहते हैं, गांव में रहने वाले बच्चों को तो बहुत अच्छे से पता होगा कि ए, हमारे पंजाबी में ना एक ए, बच्चे डोर के साथ ए, पत्थर को बांध के वो घुमाते हैं।